हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे asteach के यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग कर रहे हैं properties of benzene diazonium chloride, यानी बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का हम लोगों ने प्रॉपर्टीज़ डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में। इसके पहले बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड यानी डायजोटेशन पे ती, तीसरा ये वीडियो, इसके पहले दो वीडियो हमने कर लिया था। फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने इसका फॉर्मेशन किया था विथ मैकेनिज्म। सेकेंड वीडियो में हम लोगों ने इसका प्रॉपर्टीज़ करी थी। आज भी इसका हमको प्रॉपर्टीज़ करना है क्योंकि एक बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है, तो इसकी प्रॉपर्टीज़ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो इसकी प्रॉपर्टीज़ को ही हम क्या करेंगे, अगेन डिस्कस करने वाले हैं। तो हम लोगों ने इसके प्रीवियस वाले वीडियो में तीन प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस किया था। एक तो रिएक्शन विथ वाटर, दूसरा सैंडमेयर रिएक्शन और तीसरा पोटेशियम आयोडाइड। फिर अगेन हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे किसके साथ, reaction with reaction with sodium nitrate. किसके साथ, reaction with sodium nitrite NaNO2। ठीक है, तो देखो क्या होगा, सोडियम नाइट्राइट सॉरी, तो यहाँ से देखिए आपके साथ हो जाएगा क्या, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड यहाँ पे हो गया। और इसका आपको रिएक्शन करवाना है किसके साथ, सोडियम नाइट्राइट के साथ, NaNO2। तो फिर देखो क्या होगा, बीस के बांड ब्रेक होगा। प्रीवियस अगर वीडियो देख के आएगा तो खुद कर लोगे। तो NaCl के साथ चला गया तो क्या बना लेगा, NaCl बना लेगा। और ये N2 gas के रूप में बाहर रिलीज तो होगी ही, देखो N2 gas के रूप में बाहर रिलीज हो जाएगी, NaCl को लेकर निकल गया, क्या बना लिया NaCl, और NO2 बचा है तो बेंजीन से जाके लग जाएगा। और जब बेंजीन से NO2 लगता है तो इसको बोलते हैं क्या, नाइट्रोबेंजीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नाइट्रोबेंजीन। तो चौथे इसकी प्रॉपर्टीज में हम लोगों ने रिएक्शन विद क्या किया, सोडियम नाइट्राइट किया। तो सोडियम नाइट्राइट के साथ इसका रिएक्शन करवाने के बाद से क्या मिलता है हमको, नाइट्रोबेंजीन मिलता है। ठीक है, अगली प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं, रिएक्शन विथ, अगली प्रॉपर्टीज इसकी रिएक्शन के साथ डिस्कस करेंगे, जो इसकी पांचवी प्रॉपर्टीज है आपका क्या, फिर से again benzene diazonium chloride N2Cl, और इसका हमने रिएक्शन करवाया किसके साथ, HBF4 के साथ। तो क्या होगा, ये आपका क्या है, फ्लोरोबोरिक एसिड है। तो जब इसका हम रिएक्शन करवाएंगे तो क्या आपको मिलने वाला है, देखो यहाँ से H plus निकलेगा तो H plus ले लेगा Cl minus को, तो क्या बना लेगा, HCl बना लेगा। और बोरान तीन ही बैलेंसी बनाता है तो एक फ्लोरीन यहाँ से निकल जाएगा तो BF3 हो जाएगा, यानी कि BF3 बाहर निकल गया। एक फ्लोरीन जो निकला है वह इस पे जाके सब्स्टिट्यूट हो जाएगा, और आप जानते हो N2 क्या हो जाएगा, गैस के रूप में बाहर रिलीज हो गई। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा क्या, बेंजीन के साथ अगर फ्लोरीन लगता है तो इसको हम बोलते हैं क्या, फ्लोरोबेंजीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्लोरोबेंजीन। तो हमने किसके साथ रिएक्शन करवाया, हमने रिएक्शन करवाया एच बी F four के साथ। तो हमने एच बी एफ फोर के साथ रिएक्शन करवाया, यानी फ्लोरोबोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाया, तो H plus C L minus को लेकर निकल गया एच सी एल के रूप में। इसकी बैलेंसी तीन होती है, यहाँ से चार फ्लोरीन जुड़ा हुआ है तो एक फ्लोरीन निकल जाएगा, तो एक फ्लोरीन निकल गया यहाँ से, तो बी एफ थ्री फिर से ये रिलीज हो गई बाहर। अब यहाँ से एन टू जानते हो हर केस में बाहर निकलता है, तो एन टू जब निकल जाएगा तो जहाँ जो यहाँ से एफ माइनस निकला हुआ है वह इस बेंजीन पे जाके जुड़ जाएगा और ये आपको बन जाएगा क्या, फ्लोरोबेंजीन। तो ये पांचवी प्रॉपर्टी थी रिएक्शन विथ फ्लोरोबोरिक एसिड के साथ। अब हम इसका रिएक्शन करवाएंगे किसके साथ, हाइपोफास्फोरिक एसिड के साथ। किसके साथ, हाइपोफास्फोरिक एसिड के साथ। उसमें भी कुछ इस प्रकार का ही होने वाला है। तो जो आपका छठवां है reaction with hypo hypophosphoric acid, phosphoric phosphoric acid, reaction with phosphoric acid. तो फास्फोरिक एसिड क्या होता है आपका, आप जानते हो फास्फोरिक एसिड कहते हैं एच थ्री पी ओ टू, इसी को कहते हैं फास्फोरिक एसिड। तो हम लोग क्या करेंगे, ये रहा आपका बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड यानी एन टू सी एल, इसको हम रिएक्ट करवाएंगे किसके साथ, एच थ्री पी ओ टू, और इसी के साथ हम क्या करेंगे, वाटर भी ले लेंगे। तो इसके साथ जब हम रिएक्ट करवाएंगे तो देखो इस प्रोसेस में क्या मिलता है, इस प्रोसेस में हमको पहले मैं कंपाउंड लिख दूँ, इस प्रोसेस में हमको मिलता है बेंजीन। क्या मिलता है, बेंजीन मिलता है। अब जो बचा है उसको बाहर रिलीज कर दो। इस प्रोसेस में क्या निकलता है, बेंजीन बनता है। अब देखो क्या होगा, यहाँ पे पहले फास्फोरिक एसिड का फॉर्मेशन होगा। फास्फोरिक एसिड, यह है हमारा हाइपोफास्फोरिक एसिड, और फास्फोरिक एसिड इसको कहते हैं, हमारा फास्फोरिक एसिड होता है एच थ्री पी ओ थ्री, ये हमारा क्या होता है, फास्फोरिक एसिड होता है। देखो इसमें रिएक्शन कैसे हुआ, यहाँ पे जो एच थ्री पी ओ टू है इसने इससे एक ऑक्सीजन लिया, ये बना लिया एच थ्री पी ओ थ्री। अब यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, तो दो हाइड्रोजन है तो यहाँ से एक हाइड्रोजन तो चला गया किसके साथ, इस सी एल माइनस के साथ, तो बना लिया क्या, एच सी एल। और एक हाइड्रोजन जो हाइड्रोजन आयन के रूप में, हाइड्रोजन एनायन के रूप में जो बचा हुआ है, वह जब नाइट्रोजन यहाँ से गैस के रूप में निकलेगा तो यहाँ पे जाके चला जाएगा और ये बना लेगा आपका बेंजीन। तो रिएक्शन विथ हाइपोफास्फोरिक एसिड में क्या होता है, बेंजीन का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, कैसे हुआ, एच थ्री पी ओ टू का जब वाटर के साथ रिएक्शन करवाएं तो फास्फोरिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ और एच सी एल क्या हुई, बाहर यहाँ से रिलीज हो गई, और एन टू तो जानते हो हर केस में क्या होती है, बाहर रिलीज होती है, और यहाँ पे हमको बेंजीन का क्या हुआ, फॉर्मेशन हुआ। ठीक, अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आगे कपलिंग रिएक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वो भी, तो उसको भी लगे हाथ इसी में क्या करते हैं, उसको फिनिश करते हैं। तो अगला हमारा जो रिएक्शन होते हुआ है वो क्या है, कपलिंग रिएक्शन।
Coupling reaction इसमें क्या होगा, इसमें आपको दोनों जो कंपाउंड होंगे वो एरोमेटिक होंगे। कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है, दोनों जो कंपाउंड होते हैं वो एरोमेटिक होंगे। देखो क्या होगा, हमने यहाँ पे लिखा है, ये रहा आपका, अगर इसको मैं फिगर ऐसे बनाऊं तो ये रहा आपका बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड N2Cl, और यहाँ से हमने रिएक्शन करवाया किसके साथ, फिनाल के साथ, फिनाल के साथ। ये रहा आपका फिनाल। अरे ये फिगर मैंने क्या कर दिया, थोड़ा सा रिवर्स कर दिया है। तो जब इसका हम रिएक्शन करवाएंगे तो ये कपलिंग रिएक्शन में क्या होगा, यहाँ से देखो HCl क्या हो जाएगी, बाहर रिलीज हो जाएगी। अगर मैं नीचे यहाँ पे दोनों रिएक्शन करवाऊँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, HCl बाहर रिलीज हो जाएगा। तब बनेगा क्या, ये कंपाउंड आपका बन गया, ये रहा आपका फेनिल, ये रहा आपका फेनिल, यहाँ से नाइट्रोजन डबल बॉन्ड एन फिर इससे जुड़ जाएगा, और ये रहा आपका फिनाल का OH, ठीक है। तो इसका अगर आप नाम देना चाहते हो, देखो पैरा पोजीशन पे क्या हमारा हाइड्रॉक्सी ग्रुप है और यहाँ पे एजो है, तो पैरा हाइड्रॉक्सी एजो बेंजीन इसको कहते हैं। तो कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है कि जब हम बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का फिनाल के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमको HCl बाहर मिलता है, यानी HCl gas के रूप में बाहर रिलीज होती है, और जो नाइट्रोजन है इसकी बैलेंसी को यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सेटिस्फाई करते हैं, और इसका जो नाम होता है पैरा हाइड्रॉक्सी एजो। एजो का मतलब कितना है, दो, देखो दो है ना, नाइट्रोजन के साथ कितने लगे हैं, दो, तो पैरा हाइड्रॉक्सी एजो बेंजीन, ठीक है, इसको हम कहते हैं पैरा हाइड्रॉक्सी एजो बेंजीन, ठीक। और इसका अगर रिएक्शन करवाते हो तो आपको किस कलर का फॉर्मेशन मिलता है, ऑरेंज डाई मिलता है। क्या मिलता है, ऑरेंज डाई। तो अगर ये समझ लो आप रिएक्शन करवा रहे हो किसी कंटेनर में, अगर आपको ऑरेंज कलर का कुछ मतलब ऑब्जर्वेशन मिला तो समझ लेना कि हमारा पैरा हाइड्रॉक्सी एजोबेंजीन का क्या हुआ, फॉर्मेशन हुआ है। बहुत आसान है, कुछ नहीं। जब आप इसका रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से देखो HCl निकल गया। अब यहाँ नाइट्रोजन की बैलेंसी को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, तो नाइट्रोजन का जो एक बार फ्री हो रहा है इससे जाके जुड़ जाएगा और इस चीज़ का फॉर्मेशन कर लेगा। तो कपलिंग रिएक्शन दो होता है, तो एक तो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, दूसरा हम क्या करेंगे, एमीन के साथ रिएक्शन करवाएंगे, मतलब एनिलीन के साथ। तो देखो उसमें क्या होगा आपका, अगर वो यहाँ पे नहीं मिटाना चाहिए था, ये रहा हमारा क्या बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, और यहाँ से हमने क्या कर दिया, एनिलीन के साथ इसका रिएक्शन करवाया। किसके साथ, एनिलीन के साथ। तो देखो NH2, अरे अब ये चीज़ आप कंफ्यूजन मत रहना कि सर यहाँ पे हाइड्रोजन क्या है, यार सब जगह हाइड्रोजन है, नहीं तो कार्बन की बैलेंसी कहाँ से सेटिस्फाई होगी। तो हम लिखते नहीं है, लेकिन जब जरूरत पड़ता है तो हम उसको लिख लेते हैं। तो ये रहा हमारा एनिलीन। एनिलीन का फिर अगर रिएक्शन करवाएंगे किसके साथ, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड के साथ, तो फिर यहाँ से क्या हो जाएगा, यह सी एल बाहर निकल जाएगा, अगेन हमको प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। तो यहाँ से एन डबल बॉन्ड एन और एन, और ये आपका बन गया यहाँ पे एन एच टू। तो देखो पैरा पे क्या है हमारा एमीन ग्रुप है, तो इसका अगर आप नाम लिखना चाहते हो तो इसका हो जाएगा para amino azobenzene. Azo benzene, azo इसलिए बताया जाता है कि वहाँ पे दो हैं, तो पैरा एमिनो एजो बेंजीन, ठीक है। और इसका ऑब्जर्वेशन आप देखना चाहते हो तो किस कलर का आपको ऑब्जर्वेशन मिलेगा, येलो कलर का, येलो डाई आपको मिलने वाला है। तो कपलिंग रिएक्शन बस दो ही होता है। जब एक बार हम बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को फिनाइल के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो कुछ नहीं होगा, क्या होगा, एच सी एल बाहर निकल जाएगी, उस समय हमको मिलेगा पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन। बट अगर इसी बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का हम एनिलीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमको पैरा एमिनो एजोबेंजीन मिलता है और इस इसमें हम लोग येलो कलर का फॉर्मेशन होता है। तो हम लोग यहाँ पे पैरा अमीनो कंपाउंड का फिनिश करते हैं। क्या करते हैं, इस पैरा एमिनो कंपाउंड को अब फिनिश करते हैं, क्योंकि यह पूरी तरीके से क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है ये चैप्टर। तो ओवरऑल हम लोगों ने bsc.2nd year के ऑर्गेनिक में हम लोगों ने चार चैप्टर को क्या कर दिया है, यहाँ पे फिनिश कर दिया है, ठीक है। तो डाइजोटेशन में हम लोगों ने तीन वीडियो किया है, एनिलीन में हम लोगों ने पांच वीडियो किया है और बेंजील एमीन में हम लोगों ने एक वीडियो किया है। तो ओवरऑल पाँच एक छः और तीन नौ वीडियो, यानी एरोमेटिक एमीन पे अगर आप डिस्कस करोगे वीडियो काउंटिंग का तो ओवरऑल कितने वीडियो हो रहे हैं, नाइन वीडियो हो रहे हैं। तो इस नाइन वीडियो में आपका एरोमेटिक एमीन जो चैप्टर है वो पूरी तरीके से क्या होता है, कवर होता है विथ नोट्स। क्या दिया गया आपको, नोट्स भी दिया गया है, तो इसका भी नोट्स आप स्क्रीन से नोट डाउन कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए चैप्टर में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।